हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि अगर हमारे घर में स्पेस कम होता है तो किस तरीके से हम अपने कपड़ों की तह लगा के रखेंगे कि कम स्पेस में भी हम ढेर सारे कपड़े आराम से सेट कर सकें। तो चलिए देख लेते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले हम यहाँ सबसे छोटे कपड़े से शुरू करते हैं। दोनों सॉक्स को आपको एक साथ ले लेना है और फिर मैं आपको दिखा रही हूँ इस तरीके से आपको उसकी तह लगाना है, जिससे आप ढेर सारे सॉक्स एक ही जगह पे बहुत अच्छे से सेट कर पाएंगे। तो बनियान को हम इस तरीके से अगर तह लगा के रखेंगे, आप देख सकते हैं डबल फोल्ड करा और फिर इस तरीके से फोल्ड करने के बाद जिस तरीके से हमने सॉक्स की पॉकेट बनाई थी, इस तरीके से ये भी एक पॉकेट बनके तैयार हो गई। इस तरीके से इसको भी आप कम स्पेस में काफ़ी सारे सेट करके रख सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम टी शर्ट को देख लेते हैं। गर्मियाँ आने वाली हैं तो हम सभी के घरों में टी शर्ट तो इस्तेमाल होने ही वाली है। तो इसको हम किस तरीके से तह लगा के रखें कि ये देखने में भी बहुत अच्छी लगे और कम जगह में हम काफ़ी सारे टी शर्ट को organize कर पाएँ। तो ये देखिए कितनी इसी तरीके से हमने कितना बढ़िया तरीके से इसकी तह लगा दी। ये देखने में भी काफ़ी अच्छी लगेगी। और जब आप इस तरीके से तह लगाएंगे तो ये कम स्पेस में आप काफ़ी सारी टी शर्ट एक साथ organize कर सकते हैं। दोनों टी शर्ट में सिर्फ इतना ही अंतर है, ये स्टैंड कॉलर में है, वो सिंपल कॉलर में है। तो दोनों को हमें इसी तरीके से तह लगाना है, सेम ही प्रोसेस है दोनों का तह लगाने का। तो ये देखिए दोनों ही टी शर्ट को हमने कितनी अच्छी तरह से तह लगाया, देखने में काफ़ी सुंदर लग रही हैं। तो चलिए अभी हम फुल टी शर्ट की भी तह लगा के आपको दिखा देते हैं। फुल टी शर्ट में सबसे पहले आपको स्लीव्स को अंदर की तरफ फोल्ड करना है, उसके बाद लंबे में इसे फोल्ड करना है इस तरीके से। अभी ऊपर वाले पोर्शन को हम फोल्ड करेंगे और इसके अंदर एक गैप नज़र आएगा तो उसमें हम नीचे वाले फोल्डर को, नीचे वाले पार्ट को उसमें डाल देंगे और ये भी एक पॉकेट की तरह तैयार हो गई। आप ये देख सकते हैं आप। अभी ये आप जब इसे अपने अलमीरा में सेट करेंगे ना तो उठाने पर भी ये इसकी तह बिल्कुल खुलने वाली नहीं है और ये अपनी जगह बिल्कुल सेट रहेगी। तो अगर आप अपनी फुल टी शर्ट की भी तह इसी तरीके से लगाएंगे तो काफ़ी कम स्पेस में आप भी इसको बहुत अच्छे से organize कर पाएंगे और ये देखने में भी काफ़ी अच्छी लगेगी।
तो अभी आप देख रहे हैं कितनी छोटी सी तह लग के ये तैयार हो चुकी है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। तो अभी यहाँ मैं बताऊंगी आपको कि आप पैंट की तह किस तरीके से लगाएंगे तो आपके कम स्पेस में काफ़ी सारी जीन्स या पैंट या ट्राउज़र वगैरह होते हैं जो आप काफ़ी सारे organize करके रख पाएंगे। और ये देखने में भी काफ़ी अच्छे लगते हैं। जब आप उसे इस तरीके से तह लगाते हैं तो आपको आपका अलमीरा काफ़ी अच्छा लगेगा देखने में, जब कपड़ों को आप बहुत ही अच्छे से सेट करेंगे। तो चलिए यहाँ पे हम शर्ट की तह से देख लेते हैं। सबसे पहले आपको इसके सारे बटन आगे से लगा लेना है और कॉलर को भी आपको आगे से एक से कर लेना है। फिर दोनों स्लीव्स को हम अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे। नीचे का पार्ट को हमने डबल फोल्ड करा है। तो अभी इस तरीके से हम एक तरफ से फोल्ड करेंगे और एक उसके बीच में जो गैप होगा उसमें दूसरा वाला फोल्ड हम डाल देंगे। तो ये देखिए कितनी अच्छी तरीके से हमने शर्ट की तह लगा के आपको बताया है। अगर आप इस तरीके से शर्ट को तह लगा के रखेंगे तो ये देखने में भी काफ़ी अच्छी लगती है और काफ़ी कम जगह में आप काफ़ी सारी शर्ट तह लगा के रख पाएंगे। ये देखिए नीचे से भी हमने इसको डबल फोल्ड करा। एक तरफ से फोल्ड करने के बाद इसके बीच के जो गैप है मैं आपको दिखाई, इस गैप में आपको दूसरा वाला फोल्ड डाल देना है। ये देखिए दोनों साइड कितने अच्छे तरह से हमने तह लगा दी। तो नॉर्मली जो हम कुर्ती और जो कुर्ती का बॉटम यूज़ करते हैं तो वो हमें अलग अलग तह नहीं लगाना, हमें एक ही साथ तह लगा के रखेंगे जाकि ताकि जब भी हमें कहीं जाना हो तो दोनों ही चीज़ें हमें बड़ी आसानी से मिल जाए। इसके लिए सबसे पहले हमें कुर्ती को उल्टा बिछा लेना है और उसके सेंटर में हम नीचे वाला बॉटम लगाए रखेंगे। नीचे का जो पजामा होता है वो रख देते हैं, इसको हम सेंटर में रख लेते हैं और फिर एक तरीके एक तरफ से थोड़ा सा इसे फोल्ड कर लेंगे। अभी हम कुर्ती को फोल्ड कर लेते हैं नॉर्मली जैसे कि हम तह लगाते हैं कुर्ती की, सेम इसी प्रोसेस से आप अपनी गर्म पजामी और इनर भी तह लगा के रख सकते हैं। फिर जब आपको यूज़ करना हो तो दोनों ही इजीली आपको मिल जाएंगे। पहले हम ऊपर वाला पोर्शन फोल्ड कर लेंगे इस तरीके से। अभी नीचे से फोल्ड करेंगे और इसके बीच में जो एक गैप नज़र आएगा आपको कुर्ती और पजामे के बीच में, उसमें हमें ये नीचे वाले पार्ट को डाल देना है, जैसे कि हम पॉकेट में कोई चीज़ डालें। और ये देखिए कितनी अच्छी तरह से आपकी कुर्ती और कुर्ती के नीचे का बॉटम आराम से सेट हो गया। अब आप इस तरीके से कम जगह में काफ़ी सारी कुर्तियाँ और बॉटम उनका organize करके रख सकते हैं। ये देखने में बहुत सुंदर लगते हैं।
तो सारा कुछ तो हो गया, फिर हम साड़ी को क्यों छोड़ें यहाँ पर। तो साड़ी को भी हम किस तरीके से तह लगा के रखें, आपके अलमारी में अगर जगह नहीं है उसे हैंग करने के लिए, तो इस तरीके से हम ब्लाउज़ के साथ किस तरीके से तह लगा के रखेंगे ताकि जब हम साड़ी पहनने के लिए बैठे तो ब्लाउज़ और साड़ी दोनों ही टाइम पे मिल जाए। तो अभी हम नीचे से इस तरीके से फोल्ड करेंगे और जो ऊपर वाला पोर्शन है उसके बीच के गैप में हम इस तरीके से नीचे वाले फोल्ड को डाल देंगे। तो यहाँ देखा आपने कि हमने ब्लाउज़ को साड़ी के अंदर कितने अच्छे से सेट कर दिया। आप चाहे तो इसी तरीके से इसके अंदर पेटीकोट रख सकते हैं। फिर आपको कहीं जाना हो तो साड़ी के साथ पेटीकोट ब्लाउज़ बड़े इजीली आपको टाइम पे मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो करते हैं यहीं पे एंड। और कैसा लगा आपको आज का हमारा वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करिएगा ताकि हमें भी मोटिवेशन मिलता रहे ऐसे ही वीडियो बनाने का। जब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।